लास्ट लेक्चर में हमने कूलम्स लौ तक काफी कुछ डिसकस कर लिया था कूलम्स लौ में सुपर पॉजिशन पिंसिबल हमारा हो चुका है एक लिबरियम पर प्रॉब्लम्स हमारी हो चुकी है यह कुलम्स लौ एंड यूनिट वेक्टर फॉर्म हम देख चुके हैं एक चीज जो मैंने डिसकस नहीं कि आप लोगों से लेवन्थ में मैक्सिमा एंड मिनिमा यहां से भी प्रॉब्लम्स मैक्सिमा मिनिमा इलेक्टर स्ट्राइट में भी मैक्सिमा मिनिमा की प्रॉब्लम्स चार्जेस के लिए भी होती है और 11 से भी होती है तो मैं सबसे पहले मैक्सिमा मिनिमा कर डिसकेशन करने जा रहा हूं बेसिक डिफ्रेंशेशन आप सब लोगों को आता है 11 में आपने पढ़ा है ठीक है तो उस बेसिक डिफ्रेंशेशन को ना करते हुए हम सीधे मैक्सिमा मिनिमा पर चल रहे हैं मैक्सिमा एंड मिनिमा सबसे पहले maximum and minima को समझ लेते हम लोग सपोस बच्चो ये ये कोई मेरा y is equal to fx कोई function है सपोज ये उस function के लिए मैंने curve plot किया है अच्छा इससे पहले इससे पहले थोड़ा सा मैं recall करा दूँ हम differentiation से differentiation में अगर मैं geometrical meaning देखें हम geometrical meaning of differentiation कि अगर हम geometrical meaning देखें तो differentiation हमें क्या का देता है अगर मेरे पास ये कोई कर्व है ये कोई कर्व है मैंने कर्व के इस पॉइथ का slope निकालना है तो slope आप कैसे निकालते हैं geometrically आप इस point पे जिस point का हमें slope निकालना होता है उस point पर हमें tangent खीचते हैं ठीक है इस tangent का slope है वो कर्व के इस point का slope है यह कोई point है मानलो x1,y1 कर्व के इस point x1,y1 पर मैंने slope निकालना है तो मैं tangent खीचूंगा इस tangent का कि जो लोगूगा इस एंगिलका जो 10ρείिटा होगा वह कर्षक के इस पॉइंट का स्लोप है जुघेज़ में इंग डिफरेंशियेशन की क्या है जो मैं टूइशन की जमाट्रिकर्व मेंनिंग क्या है कि ये जो डी वाय अपॉण डी एक्स है तो इस निकालने का जो तरीका है वो क्या है dy upon dx जो है यह हमें क्या करता है it gives us slope of curve at any point तो dy upon dx हमें क्या देता है curve के किसी भी point का slope देता है किसी भी point का अगर हमने slope निकालना है तो हम mathematically कैसे निकालते हैं ऐसे निकालते हैं ठीक है यह जो 10 ठीटा है यह जो dy upon dx है यह किसकी वैली है इस इस एंगिल के 10 ठीटा की वैली के equal है यहां यह dy by dx जैसे मैं एक एक्जाम्पल लूँ आपको कभी भी आपको कभी ऐसे curve गिवन नहीं होगा slope find करने के लिए आपको उसकी equation given होगी मानलों suppose हमारे पास कोई कर्व है उसकी equation है कोई function है y is equal to 4 x square plus 2 यह कोई function है इस पे अगर मैं points ले लूँ अगर x is equal to 1 लूँ तो y कितना आएगा यह आप देख रहे हैं पैराबोला की equation है इसको आप plot करेंगे तो पैराबोला मिलेगा ठीक है इस पैराबोला पर पॉइंट कौन होगा जो भी पॉइंट होगा वह से satisfy करेगा x is equal to 1 रखों तो y क्या मिलेगा 4 इंटू 1 प्लस 2 6 ठीक है तो point p 1,6 इस पैराबोला पर है तो मैंने इस p 1,6 पे slope find करना है तो slope find करने का तरीका क्या है मैंने क्या बताया slope हमें कौन देता है d y upon dx हमें slope देता है यह differentiation की geometrical meaning है तो मैं कर्व के इस कर्व के इस point पर slope निकालना चाहता हूं तो सबसे पहले मैं इस कर्व का slope निकालूँगा किसी भी point का तो कर्व का slope जो होगा वो कौन होगा dy by dx होगा यह slope है यह कैसे निकलेगा इसको differentiate कर दूँ यह y की जगा पर इसे रखूं में d upon dx 4 x square plus 2 यह differentiation आपको आता है इसका differentiation क्या हो जाएगा तो पहले आ जाएगा एट एक्स और इसका differentiation जीरो तो डिवाई अपॉंट डिएक्स यहां से यहां से डिवाई भाई डिएक्स जो है कितना आया निकल के मेरे बच्चों एटेक्स आया ठीक है अब मैंने किस पाइंट का स्लोप निकलना है वन कॉमा टू वन कॉमा शिक्स पे वन कॉमा शिक्स पे वन कॉमा शिक्स यह पॉंट का और यह ढूंA यह एक तो यह आपका स्लोप निकल आया कि तो इस कर्व के इस फंक्षन के इस पॉइंट का स्लोप यह है कि यह आप आगे है अप्लिकेशन अब डेवेटीम में लृट क्लास में टैंजेंट यह तो मैंने बहुत सींपल सा एक्जाम्पल दिया है ऐसी चुटी एक्जाम्पल में हमें यहां physics में अप्लाई करना होता है तो मैट्स में आगे जाके आप इसको डिटेल में पढ़ रहे होंगे तो डिवाइए पॉंट डिएक्स की geometrical meaning क्या बताई मैंने कि dy upon dx की geometrical meaning यह है कि यह हमें क्या देता है स्लोप देता है कि क्लियर यह ऐसा function दिया होगा किसी भी पॉइंट का स्लोप निकालना होगा उसे डिफ्रेंशेट करो ठीक करने के के बाद उस पॉइंट का कोडिनेट इसमें पुट कर दो तो आपके कर्व के इस पॉइंट का स्लोप आपका यह निकलाया इस कर्व के इस function के इस पॉइंट का स्लोप यह निकलाया कि क्लियर अब हम वापस अपने maximum minimum लटते हैं तो maximum minimum में अगर मैं maximum पॉइंट देखूं तो यहां से कर्व यहां से यह वाई की वैल्यू यहां से लेके यहां तक यहां से लेके यहां तक यह फंक्शन वैरी कर रहा है कैसे वैरी कर रहा है इस इस प्वाइट से इस पॉइंट तक यहां से लेके यहां से बढ़ना श्रूु करती है और बढ़ के इस पॉइंट का स्लोप कर्व का स्लोप हम कैसे निकालते हैं कि करव पर हम ठैंजेंट खीचेंगे तो मैंने क्या करना है यह maximum point निकालना मैं यहाँ पर एक हしま teacいた मैकसिमा है फिर गजूंगा तो क्या हैे मैकसिमा बना एक 2023-2008 says zero इस maximum का स्लोब क्या है जी रो है और मिनिमम मपाइट का स्लोब देखूं तो वह मिनीमा मिनीमा पर टैंजेंट घंजण कीचुंगा यह मैंने मिनीमा पर टैंज़ंट खीचा बच्चो थे तो यह यहां से कितना एंगल बना रहा ह। 0डगरी 10 10,0 क्या है, 0, तो इस point का slope भी क्या है, 0 है, तो maximum और minimum point का slope जो है, वो क्या होता है, 0, और हमने geometrical meaning में क्या पढ़ा है, डिवाई अपर डिएक्स की कि यह डिवाई आपर डिएक्स हमें स्लोब देता है तो इसका मतलब यह हुआ दिश्मीन दाट एठ मैक्सिमम मैं इसका मतलब यह हुआ एठ मैक्सिमम और मिनिमम पॉइंट्स जहांपे फंक्शन maximum है या minimum है वहाँ पर क्या होगा slope which is dy by dx is equal to क्या होता है जीरो इसकी equation हमें given होगी mathematical equations होगी हमारे पास physics में हमारे पास इसा कोई curve given नहीं होगा ठीक है कर तो हम end में plot करते हैं किए हमेरा equations given होंगी अब force equation से इसका को बताना होगा कि कहा maximum है कहा minimum है force की maximum value क्या है minimum value क्या है हम मैं maximum distance को बताना होता है minimum و को बताना होता है physics में question mention करता है cur Holmes clearly पता लग रहा होता है कि यह problem जो है कि मैं मैंसी बता हो कैसे से पता लगेगा ठीक तो maximum और minimum points यह dy upon PD x क्या होगा zero क्योंकि dy upon dx क्या देता है मुझे slope देता है और maximum और minimum point का slope क्या होता है 0 I am clear तो dy upon dx is equal to zero से मुझे यह पता लग रहा है अगर मैंने मुझे y is equal to fees का कई function है मैंने इसको differentiate करा 0 से equate करा करने पर क्या होगा कि मुझे यहां से एक equation मिलेगी ठीक है एक equation मिलेगी उस equation को जब मैं solve करूंगा तो मेरे पास यहां से x की वह values निकल के आएंगी अगर मान लो x की यह value मान लो x1 है यह value x1 है और यह x2 है तो यहां से में एक equation निकल के आएगी जब मैं इसको differentiate करूंगा जब equation निकल के आएगी इस equation को मैं solve करूंगा ठीक ही quadratic equation होगी quadratic equation इसलिए होगी क्योंकि function एक बार maximum में एक बार minimum है तो दो values निकल के आएंगी x1 और x2 गी तो x की power 2 की equation होगी जब इस equation को solve करेंगे तो after solving this equation after solving after solving this equation हम मैं x की वह values निकल के आएंगे मेरे बच्चों x की वह values निकल के आएंगे जिन values पर function या तो maximum है या minimum है आपको x1 और x2 मिल जाएंगे यह नहीं होगा आपके पास यहां से नहीं होगा यह कुछ नहीं दिख रहा होगा ठीक है आपके पास यह दो आपको यह तो पता लग गया कि x1 पर function या तो maximum है या minimum है अब मुझे sure होना है मुझे इस बात को sure करना है कि whether the at is at x equal to x1 whether the function y is equal to fx is maximum और minimum at x equal to x2 y is equal to fx is maximum और minimum दोनों में से क्या है ठीक है हमें इसको confirm करना तो इसको confirm करने के लिए यह मैं मिटा रहा हूँ ठीक है यह वाली site कि इसको confirm करने के लिए हम क्या करेंगे यह हमारा maximum है बच्चोसा में maximum minimum अभर प्लॉट करता हूँ क्यों को अलग अलग और यह हमारा मैक्सिमा है कि यह हमारा मैक्सिमा है है वाइ एक्स्टेक है और यह हमारा minimum है यह हमारा minimum है यहां पर भी dy by dx is equal to 0 और यहां पर हो सकता है कि मैं इस maximum पॉइंट थोड़ा सा नीचे उत्रूँ इधर चलू तो नीचे उत्रूँगा तो इस वैल्यू से इस वैल्यू को माइनस करूं कम माइनस ज्यादा यह यह कम पॉयल्यू है और ये ज्यादा वैल्यू माइनस ज्यादा वैली श्माल वैल्यू स происそれは क्या मिलेगा इधर को 12 11 इधर को में जीनिह दर की इससे इससे पहले वाली देखने हूं उस वैल्यू से maximum fraction या इसके बाद 20 वालिव देखो उस वैल्म वाल्यू से मिलेगा निगेटिंड ऐस में मेद में- मैं- Як zagड़ेगी पीछा चलू तो भालेगी और आगे वाली दियो Ni से इस मिनिमम वैल्यू ग करूं तो डिफेरंस क्या मिलेगा आगे वाली वालिव से इस minimum value को माइनस करूं दो difference क्या मिलेगा अगीन positive मिलेगा यह जो difference है यह जो difference में यहां बता रहा हूं यह difference कौन देता है यह difference देता है double differentiation अ कि mathematical यह कैसे मिलता है इस double differentiation से मिलता है इस जी जो यहां जो आपने differentiate किया है इसको एक बार और differentiate करोगे x के respect में differentiate करने के बाद x की यहाँ values जो x1 है इस x1 को यहाँ put करोगे x की जगा पे जब x1 को put करोगे तो यह आपको क्या मिलेगा less than 0 less than 0 means negative और यहाँ पर आपको double differentiation की value जो होगी d2y upon dx2 x is equal to x2 के लिए अगर यह x2 है आपकी value यह x2 है तो यह क्या मिलेगा आपको greater than 0 means positive ठीक है तो आपके पास क्या condition है आपके पास condition यह है कि d1y upon dx 0 and double differentiation of y at point वो point जहाँ पर function maximum है या minimum है should be positive ठीक है तो x की इस value पर यह double differentiation की वे यह positive है तो function यहां पर minimum है और negative 4 तो function क्या है almAPP दो ये condition हमारा कर शूमा की में के लिए हो गयी में क comprehensive हो गई कशिए ये condition हमारी ममाրी किस के लिए में के लिए हो को क्यूंश और यह नहीं बताया आपको यह चेक करने का तरीका mathematics mathematics में ठीक अब हम अपने physics पो लॉटते हैं physics में हम क्या करते हैं इसको मिटाऊं physics में हम एक नोट लिखेंगे आप नोट यह है नोट यह है कि physics में कभी भी कि physics में कभी भी maximum और minimum maximum और minimum check करने की maximum minimum कैसे check होता है इस double differentiation से check करने की जरूरत नहीं पड़ती है आप फिजिस्क की जो problem देख रहे होगे अगर बुक में salt problem भी देखोगे तो महां पर कभी भी maximum minimum चेक नहीं किया होता reason being कि question में clearly mention होता है कि ये question की question में जो problem होती है उस में question clearly इस बात को mention कर रहा होता है कि ये problem maximum की है या minimum की है अगर दो वैलियू हमारी निकल के आ रही है suppose अगर हमारी दो वैलियू निकल के आ रही है तो हुआ चेक करने की जरूवत है कि इस वैलियू पर maximum है या minimum है उसी वैलियू पर फोर्स maximum या minimum है उसी को उठाके पुट कर दो आपको maximum या minimum मेली पता लग जाती है तो फिजिक्स में जब भी हम चल ले होंगे तो हमें यह वाला डबल differentiation कभी भी हम नहीं करेंगे numerical problem को solve करने के लिए ना आपको यहां practice करते वक्त डबल differentiation की कभी ज़रूत पड़ेगी ना आपको competitive exam में कभी डबल differentiation की ज़रूत पड़ेगी कोई और बोर्ड में कुश्चन आता है तो वहां भी डबल differentiation करने की ज़रूत नहीं है single differentiation करो 0 से एक्वेट कराओ सीधा सदसा काम है you will get the answer तो सारी बात का निचोड़ यह निकला जब भी Maxima और मिनिकमा की problem हो physics से तो आपको result जो निकल के आ रहा है जिसके जिस result को maximum minimum पूछ रहा है उसको differentiate करना है और उसको 0 से एक्वेट कराना है आपका answer निकलाएगा बस एक लाइन की बात याद रखें कि physics में जब भी हम question कर रहे होंगे तो हम differentiate करेंगे maxima minima की problem के लिए differentiate करेंगे 0 से एक्वेट करेंगे हमारा answer आज जाएगा double differentiation हम चेक नहीं करते है ठीक है जैसे दुतीन example लेता हूं मैं यहाँ सबसे पहले बाद छोटा सा example छोटा सा example अचार्ज क्यू इस एक्क्य्ट क्यू Sec. ठीक क्यू next आज क्यू sa कि एक्यू लिए आज क्यूं प्यू spend चाहँ लिए जा फ्यूट such that force between them can be maximum S.C. Varma में salt example आपका दियावा है तो a charge Q is divided on two objects मानलों सपोज एक Q charge है इसमें से एक object को हमने Q दे दिया तो दूसरे वाले object में कितना जाएगा बचा कितना Q में से एक object में Q चला गया तो बचा कितना दूसरे object में Q माइनस Q ठीक है इन दोनों object को कुछ certain distance apart रखने पर force कितना act करेगा F is equal to K Q1 Q2 Q into Q minus Q upon D square मानलों D distance में जब यह object है तो इन दोनों के बीच में कितना force act कर रहा होगा इतना force act कर रहा होगा ठीक है कह रहा है कि find charge on each object such that force between them can be maximum तो देखो clearly यह उसने पूछा है maximum यह minimum हो रहा हो था minimum की condition हो तो clearly यह maximum पूछता तो question में जब भी आपको ऐसे words मिलना हो maximum minimum largest shortest smallest longest ऐसे जब भी words मिलना होंगे आपको तो इसका मतलब वह question जो है maximum minimum का question है आपको result को differentiate करना है और differentiate करके किसे equate कराना है 0 से इतना छोटा सा काम करना है अब उसने किसको maximum पूछा है force को तो जिसको maximum पूछा है उसको differentiate करो और 0 से equate करा दो ठीक है force को maximum पूछे होने का मतलब कौन है या वैरिबिल टर्म यह क्यूं की value पूछी है find charge on each object charge पूछा यह क्यूं करना है मैंने such that force between them is maximum तो इसको इसको मैं क्या करूंगा इसको f f is maximum f is maximum where कहां है f maximum वहां maximum है जहां पर df upon dq is equal to क्या है 0 इसको differentiate करूंगा q के respect में 0 से equate करूंगा तो यहां पर q की value f की value put करो यह value put करो यहां इसको solve करके क्या लिख सकता हूं है बच्चो q से अंदर multiply कर दो क्या गया q into q minus q square upon d square ठीक है यह लिख सकता हूं इस value को उठा के यहां put करो f की जगा तो आपका क्या आया निकल के d upon dq k q into q minus q square upon d square और कौन है variable यहां only q k and d क्या है constant तो k upon d square आप is equal to 0 is equal to 0 तो k upon d square आपने बाहर रखा क्या आया q q minus q square is equal to 0 ठीक है तो इसको differentiate करेंगे तो यहां से q का differentiation कितना ओगा 1 यहां से q बचेगा इसका कितना ओगा 2q minus q is equal to 0 तो q is equal to q by 2 q is equal to q by 2 आ गया q is equal to q by 2 आ गया तो यह q minus q कितना है तो दूसरे object पे कितना आ गया charge इस q को उठा के यहां रख दो पहले object पे हो गया q q दूसरे object पे q minus q q minus q by 2 is equal to q by 2 ठीक है तो इसका मतलब दोनों object को कैसे charge आना चाहिए q by 2 q by 2 equally ठीक है जब charge को दोनों object पे equally equally डिवाइट करेंगे तो फोर बिट्विन दा चार्जेज यह होगा वो मैक्सिमम होगा कि ठीक है बच्चों एक कोशन और करते हैं कि एक कोशन और करते हैं यहां से कि एक कोशन और करते हैं फिर आपको दो-तिन कोशन में घर के लिए देता हूं और खुद से करने के लिए दूंगा दो-तिन कोशन जिससे आपके मैक्सिमम मिनिमा के सारे कोशन कवर हो जाएं 11 से दूंगा दो-तिन कोशन उसके बाद इलेक्ट्रिक फिल स्टार्ट करेंगे हम लोग और खुद दो-तिन कोशन तो-तिन कोशन दो-तिन कोशन ऑादिन कोशन विए ट्यार दो-तिन कोशन ईंगत्स D दिस्टेंस अपार्ट वेर शुट अफर्ट चार्ज small q be placed on perpendicular bisector of line joining the charges perpendicular bisector of line joining the charges such that force at q small q will be maximum find this maximum force find this maximum force also draw graph ठीक है यह क्यों दोनों charges fixed है आर प्लेस्ट की जगा फिक्स कर लें आप आर फिक्स्ट कि आट कि डिस्टेंस अपार्ट है तो हमने इन दोनों charges के perpendicular bisector पे small charge q को ऐसे पॉइंट पर रखना है जहां पर इस charge के पर force क्या आए मैक्सिमम आए ठीक है अगेन मैक्सिमम पूछ लिया उसने इसका मतलब हमें क्या करना है बहुत बहुत सीधा साधा सा कि स्टेप लेके चलना है सबसे पहले इस charge q को पर force निकालना है ठीक है फिर उस force को किस कंडिशन में पूछ रहा है मैक्सिमम कंडिशन में पूछ रहा है तो फिर उस force को डिफरेंशियेट करना है किस के लिए पूछ रहा है किस चीज़ के लिए मैक्सिमम पूछ रहा है चार्ज के लिए मैक्सिमम नहीं पूछ रहा है पिछले question में चार्ज के लिए मैक्सिमम प तो यहां से लेकर यहां तक कहीं भी रखा जा सकता है तो इस से कितनी डिससेंस यहां वह पॉइंट को पर्टिकुलर पॉइंट लोगा यहां करें जिस पाइंट पर चार्ज क्यों को में के लिए सबसे पहले force निखालूंगा force निकालने के बाद उस position के respect में कि differentiate करूंगा अगर मैं इस midpoint से x distance ले लूँ कि मैं इस existence में charge को रखूं तो मैं इस एकस के टम में इसके ओपर फोर्स निकालूंगा इन दोनों की वजह से कहां रखें such that force maximum आये position निकाल नहीं है मुझे एक्स के लिए फोर्स निकालूँगा मैं यहां बाइसेक्टर पर रखे और फिर जो फोर्स आएगा उसको इस एक्सके रिस्पेक्ट में डिफरेंशेट करूँगा और डिफरेंशेट करने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसको 0 से इक्वेट कराऊंगा टो एक्स की वो लिन कल के आ जाएँगी जिस वैलीय पे फोर्स मैक्सिमम है एक ही रिण li कल कि आएगी याद रखना मैक्सिमम कुछा है एक ही वैलीय निकल के आएगी दो निकल के नहीं आई एंगे कि हमें चेक करने लिए के जुरूत पड़े तो एक्स की जो गई निकल गई कुश्चन उसने मैक्सिमा पूचा है तो उसी वैलियू के लिफ प्याया है मैक्सिमम कि ठीके इस प्रॉबर्म इस कुश्चन को प्रोसीट करते हैं मैं में डा रहा हूं और आप नोट कर लिया होगा कोशन को प्रोसीड करते हैं बच्चो यह Q and Q मान लो बाइसेक्टर पे तो यह डिस्टन्स कितनी हो गई आपकी D by 2 यह कितनी हो गई D by 2 बाइसेक्टर पे यहां मिड पॉइंट से X डिस्टन्स पर यह कोई पॉइंट P है इस पॉइंट पे मैंने इस चार्ज स्मॉल क्यू को रखना है मान लो यहां पर रख रहा हूं मैं चार्ज को जब मैं यहां रखूंगा इस चार्ज को तो इस चार्ज के उपर मैंने इन दोनों की विज़े से फोर्स निकालना है तो यह वाला चार्ज पर यह force निकालने के लिए मेरे को यह distance चाहिए होगी तो यह distance कितनी आएगी अंडरूट अंडरूट x square plus d square upon 4 पैथा और अस लगा दिया अस पर यह distance तो यह वाला चार्ज इसको क्या करेगा ripple ripple करेगा बच्चो और इसकी वज़े से force निकालने के लिए distance चाहिए होगी यह भी distance x square plus d square upon 4 होगी यह भी ripple करेगा यह इसको ripple करेगा ना इस direction में ऐसे करेगा ripple यह दोनों forces equal होंगा अगर आप देखें क्योंकि charges same है और distance same है यह force अगर मैं निकाल हूँ तो यह force कितना है इंटो q upon this distance का square इस root का square करूँगा तो इस root का square करूँगा तो क्या आएगा x square upon d square plus 4 square करूँगा root हट जाएगा q1 q2 upon r square r is this ठीक है अब मैंने इन दोनों forces को add करना तो add करने के लिए मिए क्या कर सकता हूँ यहां से इस line को send कर दिया मैंने मनलों सपोस्पोस यह PAR थिटा है तो यह भी अंगल सेम ही है ढप तो मैं पहलो ग्रामृड़्यं लगाकर मैं इस इन दौनों forces को break कर दूँ काँ कि की इस force को और इस लाइन और इस लाइन के लॉंग ब्रेक करों तो यहान के कंपोनिंट आयगा क्या इसका आ का सो फो गोश्ता जिससे यहां दिटा बनता यह थे आएगा सुप कास के इसा तोड़ू में यहां पर यहां पर कंपोनेंटं क्या जाएंगा एक कॉस्ट ने स्कांपोनेंट यहुक्प próxima जाएगा ila programme चैना ऐसे इसको तोड़ो कंपोनेंट में यहां और यहां है को दिश्ट बना यह वाला component क्या जाएगा एफ रोस थीटा और यह component क्या जाएगा एफ रिख साइन थीटा तो ये दोनों कैंसिल हो गएं ठीक है और ये दोनों फोर्सेज ये दोनों फोर्सेज एड़ ऑप हो गएं तो एफ सेक्टर अब वोड डिरेक्शन में ऐसे आया कितना आया f net अया 2 f cos theta f cos theta f cos theta plus हो गए तो कितना अगया 2 f cos theta अब f यहां से उठागे रख दूँ इस में और cos theta इस triangle से इस triangle से स्क्राइब की वैलियू रख दूँ तो 2 k q into q upon x square plus d square upon 4 and cos theta is मेरे बच्चो cos theta is perpendicular sorry base base is x upon this h hypotenuse hypotenuse is under root x square plus d square upon 4 under root का मतलब power कितनी होती है half ठीक है तो यहां power कितनी है one और यहां कितनी है half तो one plus half कितना हो गया power add हो जाएंगी base same होता है तो three by two तो आपके पास जो net force आया आपके पास net force आया कितना two two k q into q x upon x upon x square plus d square upon 4 की power three by two यह आपके पास force आया अब आपने क्या करना है अब यहां से आपने force निकाल लिए इस force पर आपने में maximum minimum लगाना है कह रहा है find where should the charge be placed this charge q be placed such that this force will be maximum तो मान लो x मैंने निकालना है जहां पर force maximum हो तो f net is maximum एफ नेट इस मैक्सिमम वेर डी एफ नेट अपान डी एक्स इस इक्वाल टू जीरो इसको x के respect में differentiate करेंगे और 0 से equate करा देंगे तो जब मैं इसको यहां रखूंगा इस f net को यहां रखूंगा 2k q के बाहर आ गया 2k q के बाहर आया into d upon dx into x upon x square plus d square upon 4 की power 3 by 2 is equal to 0 यह यह पूरा term उधर जाके 0 हो गया 0 के साथ यानि इसको differentiate करना है सिर्फ अब आपको पता है यह formula के d upon dx u by v क्या d upon dx u by v नीचे वाला function into differentiation of उपर वाला function minus फिर उपर वाले function को बाहर रखेंगे इंटू d upon dx denominator को differentiate करेंगे upon denominator का square यह formula लगाना है ठीक है तो यहां से इसको अगर हम differentiate करें यहां से इसको मैं differentiate करूँ तो d upon dx यह किसको करना है पहले differentiate numerator को तो बाहर रखूंगा किसको x square plus d square upon 4 denominator बाहर आया 3 by 2 into d upon dx into x x को differentiate करूँगा ठीक है फिर minus अब किसको बाहर रखूंगा x को बाहर रखूंगा numerator को x को बाहर रखा मेरे बच्चो फिर किसको differentiate करूँगा x square plus d square upon 4 की power 3 by 2 upon x square plus d denominator का whole square 3 by 2 कितना है 3 by 2 इसका square is equal to 0 is equal to 0 ठीक है बोर्ड उदर अपियर हो रहा होगा कैमरे में अगर नहीं हो रहा है तो ध्यान दें is equal to 0 लिखा है मैंने यहाँ 0 से एक विट कराया इसको ठीक है तो यहाँ पर x का differentiation यहाँ पर इसको differentiate करना है यहाँ पर इसको differentiate करना याद रहा है एक्स बाहार है यहाँ एक्स को differentiate नहीं करना है यहाँ पर यह टर्म differentiation के बाहार है इसको differentiate नहीं करना है यहाँ किसको differentiate करना है इस सिर्फ x को और x का यह 0 यह उधर जाके 0 हो गया ठीक है यह पूरा टर्म उधर 0 हो गया जाके एक्स का कितना होगा वन तो क्या बचेगा यहां से एक्स स्क्वाइर प्लस डी स्क्वाइर अपन फोर की पावर कि थी बाई टू ठीक है माइनस माइनस एक्स इंटू इस पूरे को एक्स की पावर इन का फॉर्मला लगा लग यह पूरे को एक्स आजिंट कर लो कि चेन रूल मैंने बताया ते चेन रूल लगाना है ठीक है चेन रूल लगाते श्यांट से बनाते पर डिफरेंशेट करना है radiya meanings Co क्लियर तो इस पूरे को एक्स चमीर लो एक्स की पावर एन तो फाहले वह तृटीन कि अब पावर में से एक कम कर दिया तो 3 by 2 में से एक कम करोगो तो कितना होगा 3 by 2 minus 1 1 by 2 ठीक है बच्चो तो x square plus d square upon 4 की पावर 1 by 2 अब क्या करेंगे अब उठा कर फिर differentiate करेंगे किसको d upon dt d upon dx x square plus d square upon 4 को फिर differentiate करेंगे चेक कर लें आप is equal to 0 इस सब चीज़ों को चेक कर लें देखें ध्यान से अब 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 यहां से डिफ्रेंटिशेशन देखूंगा तो यहां से इसका डिफ्रेंटिशेशन कितना एगा टू एक्स और इसका क्या हो जाएगा जीरो तो यह आपका मिलेगा यहां से क्या मिलेगा यहां से x square plus d square upon 4 की पावर 3 by 2 is equal to यहां से कितना है 2x तो x into 3 by 2 into x square plus d square upon 4 की पावर हाफ equal हो गया ना अधर जाके यह equal to 0 है तो इसको माइनस 9 हो जाएगा equal चला गया into 2x यहां से differentiation यह तो मैंने as it is लिखा यह term मैंने as it is लिखा और इस differentiation की value यहां से इस differentiation की value कितनी आगा ए 2x नहीं हो रहा के लिए घर में खुद करसित करके देखें इस step को ठीक है तो यहां से 2 से 2 cancel हो गया यह 2 से 2 cancel हो गया तो आपका क्या आया निकलके यहां से अच्छा यह पावर यहां 3 by 2 है यहां कितनी है हाफ तो इधर आके पावर कितनी हो जाएगी minus 3 by 2 minus 1 by 2 तो 3 by 2 minus 1 by 2 कितना बचेगा कितना बचेगा कितना बचेगा कि 1 यह denominator में जाएगा ना क्रॉस मल्टिप्लाई करोगे तो पावर मैनस हो जाएगी 3 by 2 minus 1 by 2 कितना होगा 1 ठीक है अब पावर 1 बची यह नहीं x square plus d square upon 4 बचा और यहां से कितना आ गया 3x और x यह 3x square यह आगे आपका 3x square अब मुझे जगा चाहिए यह सब मिटा रहा हूं में इधर वाला portion देख लें एक बार कि एक बार screenshot लेकर यह सारा नोट कर लें ठीक है तो इसका मतलब यह हुआ कि आपके पास क्या यह result x square अधर जाने के बाद क्या बचा 2x square is equal to d square upon 4 x square is equal to d square upon 8 x is equal to plus minus d upon 2 under root 2 कि ठीक है सो सो एफ नेट इस मैक्सिमम देखो चेक करने की जरूत नहीं है एक्स के लिए हमें यहां एक्स की दोनों वैली पर फोर्स मैक्सिमम है एक्स की positive और negative दोनों वैली पर मैक्सिमा है क्योंकि बाइसेक्टर के बाइसेक्टर पर अगर एक पॉइंट उपर है तो सिमेट्री से उतना ही पॉइंट नीचे भी मिलेगा आपको अगर in two to point है यहां यहां पर है Maximum यहां पर its making story हो यहां रखो यां रखो यहां कि बाद है तो यहां पर प्लेसमेंत और एक ही बात इस पॉइंट के वह मैक्सिममा हो विए मैक्सिमा हैitto हैंbeld F net is maximum at x equal to plus minus d upon 2 under root 2 अभी plot देखेंगे इसका हम अब उसने पूछा है what is the maximum value of force इस force की maximum value निकालने के लिए आपने वहां जो F net निकाला है ठीक है क्या निकाला आपने F net and maximum value of force इस आपने क्या निकाला था F net बच्चों मैं दुबारा से लिखूँ 2KQ into Q x upon x square plus d square upon 4 की power 3 by 2 आपने ये निकाला था यही force find के था इसी को differentiate के था आपने तो x यह निकल आपका अब आपने force की maximum value पूछनी है तो इस x की value को उठाओ और इसमें put कर दो तो आपको force की maximum value मिल जाएगी तो x की value को जब यहां put करोगे तो यहां पर put करूँगा तो दो जगा x एक यहां एक यहां तो plus put करो यहां minus put करो यहां तो square ही मिलेगा ठीक है x square की value यहां कितनी है d square by 8 तो यहां पर मैंने क्या put कर दिया d square by 8 और यहां plus minus तो k को यहां put कर दूमें तो 2 upon 4 by epsilon not q into q यहां कितना आया plus minus d upon 2 under root 2 upon ठीक है यहां पर कितना आया आपका d square by 8 plus d square by 4 की power 3 by 2 कितना हो जाएगा यह 3d square by 8 कितना हो जाएगा 3d square by 8 और इसको क्या लिख सकते हो तो 2 root 2 को root 8 तो इसको आप लिखोगे इसको आप लिखोगे 2 q q upon 4 by epsilon not plus minus d upon under root 8 upon 3 इसको क्या लिखोगे 3d square upon 8 तो 3 की power 3 by 2 कितना होगा 3 under root 3 और d square की power 3 by 2 कितना होगा इस पूरे hole को इसको आप क्या लिखोगे मैंने क्या कहा 3d square by 8 फिर इस पर पावर 3 by 2 है तो 3 की power 3 by 2 हो गया 3 root 3 और d square की power 3 by 2 तो क्या बचा d cube और 8 की power 3 by 2 क्या बचा 8 under root 8 ठीक है तो आपके पास force की maximum value कितनी आ रही है आपके पास force की maximum value कितनी आ रही है d upon root 8 d upon root 8 एक cancel हो गया उपर से नीचे बचेगा d square और ये root 8 root 8 cancel हो गया ये root 8 root 8 cancel हो गया ठीक है नीचे क्या बचेगा आपका only d square और ये 8 उपर जाके कितना हो गया 16 तो आपके पास f net आया इस plus minus sign को बहार रख रहा हूं f net is equal to plus minus 16 16 q q upon ये 4 है 4 3 जा 12 12 under root 3 pi epsilon 0 q into q upon d square ये आपको वैल्यू मिलेगी है इसको solve कर लो 4 से divide हो रहा है फॉर फॉर सा 16 और 4 3 जा 12 तो f net वैल्यू आई आपकी plus minus 4 यहां एक q q आएगा 4 q into q upon 3 under root 3 pi epsilon 0 d square ये आपका maximum value है ये फॉर्स की f net max maximum maximum value ये आपकी फॉर्स की maximum value है फॉर्स यहां maximum है फॉर्स यहां maximum है और ये फॉर्स की maximum value है चेक कर लीजेगा कुछ error आ गई हो तो लिखने लिखाने में calculation में ठीक है मेरे खाल से नहीं है को error मानलों को error है तो वो self correction कर लीजेगा है ठीक है बच्चों यह यहां पर फॉर्स maximum है और ये force की maximum value है फॉर्स मायनस aos sign किं आया है प्लस मैनस to s του directions के लिए आया है यहां यह value ह być magnitude की है फॉर्स का फॉर्स मायनस 10 डिरेक्शन के लिए इबायर 2 रूट टू पे फॉर्स उपर कोहोगा और माइनस DDo richDone vált direction पे होगा तो इस वाली direction के लिए फॉर्स की वैल्यू को प्लस लिया गया है तो नीचे वाली direction के लिए वैल्यू क्या होगी आप जानते हैं दौ अपोजिट वेकटर के लिए एक वेकटर अगर अरफस्त होता है तो दूसरा वाला क्या होता है माइनस तो फ्लस माइनस साइन यहां डिरेक्शन के लिए आए हैं magnitude force का इतना ही है दोनों cases में दोनों जगा magnitude एक ही है प्लस साइन बता रहा है कि d by 2 root 2 पे upward है अब माइनस साइन बता रहा है कि d by minus d by 2 root 2 पे force downward है ठीक है तीस्री बात पूछी ती plot कि तीसरी बात प्लाट पूछी था पूछा था उसने यह मिटा रहा हूं में सारा कि देख ले नोट कर ले सब कुछ है बहुत अच्छा कोश्चन है एस सी वर्मा की प्रोब्लम है वहां से मैंने उठाया है इसको ठीक है यह कोश्चन आपका एम यू बीटेक में पूछा जा है आप सेम एग्जेक्टी सेम कुश्चन है तो इसी तरीके का आपका रिंग के लिए जब हम एक्सिस पर मेक्सिम मिनिमम फिल्ट देखेंगे कहां मेक्सिमम मिनिमम है कुछ इसी तरीके का मैथमेंटिकल स्टर्प वहां भी चल लए होते हैं तो इसको अगर हम प्लोट प्लॉट यह बच्चों यह क्यों है यह क्यों है प्लॉट को देखने के लिए यह क्यों पहली आगर यह चार्ज इन्फिनिटी पे चला गया तो प्रसक्न हो जाएगा जीरौ तो अगर हम प्लॉट देखें तो प्लॉट क्या है कि हम फिजिक्स में हमेशा रफ प्लॉट खीचते हैं याद रहे एक शेप हमें चाहिए होता है ग्राफ का शेप हमें चाहिए होता है पॉइंट से लेने की जरूत नहीं होती है जैसे आप जैसे आप बच्पन से ग्राफ प्लॉट करते चले आ रहे हैं वैसा प्लॉट यहां required नहीं होता है कि आप coordinate रख रख के coordinate point ले लेके भुरूने meet कराते है नो यहां में ग्रफ इसके चाहिए होता है ठीक है अगर मैं midpoint देखूंँ यहां midpoint तो midpoint यह है यहां से x लिया आर नहीं लिया मैंने नहीं फोर्स वाला चार्ज इसको इधर को रिपल करेगा तो फोर्स की minimum value zero होगी तो फोर्स जीरो से चलना शुरू करेगा यहां पर जब यह चार्ज इस पॉइंट से दर को two under root two यह कौन सी value आएगी वही जो अभी मैंने प्लस माइनस एफ मैक्स निका लेती इसको मैं खाली f max लिख देता हूं f max ठीक है जीरो से चला x अब यह यह x is equal to zero मतलब चार्ज कहां है यह mid पे है ठीक एक जैसे जैसे बढ़ना शुरू हुआ तो चार्ज का क्या हो गया फोर्स बढ़ना शुरू करेगा फोर्स एक करना शुरू करेगा फोर्स मैक्सिमम हो जाएगा और यहां से डी बाई root two से चार्ट जैसे आगे को खसकेगा चुकि यह maximum point तो इसके इधर जाओ जाओ फोर्स दोनों तरफ को घटेगा घटके infinity फेख्या हो जाएगा 0 इधर को आएं तो इधर को का जाएगा डेटी में मतलब थर्ड क्याइगा तो चार्ज झीरो यहां भी 4 जीरो से जब इदर चलेगा डेटीमर बाधना शुरू करेगा और बढ़के maximum होगा और maximum होगे घट के 0 हो जाएगा कहां पर maximum होगा force minus d upon 2 under root 2 पर यह value maximum value कितनी होगी minus f max minus sign या direction को बता रहा है यह आपका plot है clear कि अब बच्चे तीन कोश्चन आपके स्क्रीन पर आप यह हो रहा है कि तीनों कोश्चन मोशन से मैंने दिए है इनको आपने solve करना है और अगर आपसे solve नहीं हो रहे हैं तो मेरे से पूछेंगे ठीक है next class में हम electric field start करेंगे अगर अब अगर अगर यह पूप यह जए बच्चन आपके अगर